सो हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे इस वीडियो में JSW infrastructure IPO की लिस्टिंग के ऊपर। तो आज एक बहुत ही बढ़िया लिस्टिंग हुई। हाँ ज़रूर लिस्टिंग की एक्सपेक्टेशंस थोड़ी सी हाई थी, बट 20% के प्रीमियम पर Jsw infrastructure list होता है। I think जो हमको थोड़ी सी कम प्रीमियम पे लिस्टिंग होती हुई देखने को मिली, उसका रीज़न डेफिनेटली मार्केट्स थे, बिकॉज जो बाज़ार में आज गिरावट देखने को मिली और बाज़ार जिस तरीके से हाल फिलहाल में कारोबार भी कर रहे हैं, ये अपने आप में ये ज़रूर है कि एक साइन कुछ खास पॉजिटिव्स आपको मार्केट्स में नहीं देखने को मिलते हैं, जिसका आई थिंक असर आपको डेफिनेटली लिस्टिंग पर भी देखने को मिला। But the good thing is कि लिस्टिंग के बाद ऐसा नहीं हुआ कि और गिरावट देखने को मिली, बल्कि स्टॉक ने अपर सर्किट भी लगाया, दस परसेंट की सर्किट लिमिट थी और स्टॉक बढ़िया चला भी और उसके बाद डेफिनेटली सर्किट भी हिट कर दिया। बट अब यहाँ से इंपॉर्टेंट यही है कि JSW में आगे की जो रणनीति है वो क्या रहने वाली, क्योंकि देखिए पैसा तो जिन लोगों को भी अलॉटमेंट आया उनका आज डेफिनेटली बन गया, राइट, अच्छा खासा मुनाफा बन गया। मैं तो यही कहूँगा तीस बत्तीस परसेंट अगर आपने नहीं बेचा हो तो डेफिनेटली आपका पैसा बना है, तो उसको कोई कम नहीं कह सकता है। बट अब इंपॉर्टेंट क्या है कि यहाँ से जो विजन है, राइट, जो आपका लॉन्ग टर्म का नज़रिया है, उसके बारे में हमको विचार करना और उसके ऊपर हमको बात करनी है। देखिए सबसे पहले तो आपको कंपनी को समझना पड़ेगा। जो लोग नहीं समझते हैं, बेसिकली ये कंपनी जो है वो कार्गो सर्विसेज ये सब जो होती है वो प्रोवाइड करती है, मैरीटाइम सर्विसेज जो होती है वो बेसिकली कंपनी द्वारा प्रोवाइड करती है और ये कमर्शियल पोर्ट ऑपरेटर है JSW infrastructure. और मतलब बहुत देखिए एक ऐसे सेक्टर से बिलोंग करती है ये जो सेक्टर अपने आप में काफ़ी वल्नरेबल है। वल्नरेबल से ज़्यादा मैं ये कहूँगा कि काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है इस सेक्टर के अंदर ऑपरेट करना। वल्नरेबल सही शब्द नहीं होगा, बट हाँ ये है कि एक ऐसा सेक्टर है कि जो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है इसमें, जिसको हम कहते हैं high entry barrier. High entry barrier का मतलब ये होता है दोस्तों कि इसके अंदर कोई भी नहीं आसानी से घुस सकता है। इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा आपको नेटवर्क्स चाहिए, काफ़ी ज़्यादा आपको डेफिनेटली कामकाज करना पड़ता है, उसके बाद जाके दोस्तों इस सेक्टर के अंदर आप अपनी पहचान बना पाते हैं। और इसीलिए दोस्तों इसकी जो सबसे बड़ी पीयर है वो है अडानी पोर्ट्स। अडानी पोर्ट्स आपको कामकाज करता हुआ देखने को मिलता है और उसका ये JSW infrastructure है। इसके नाम पे मत जाइएगा, इसका नाम पे इंफ्रास्ट्रक्चर जरूर आता है, बट काम इसका बेसिकली पोर्ट्स और सर्विसेज का है। सो आज इसकी लिस्टिंग अच्छी होती है और अच्छी खासी लिस्टिंग यहाँ पर प्रीमियम पे होती है। लिस्टिंग का अच्छी होने का कारण और उसके बाद बढ़ने का सबसे बड़ा कारण यही है कि दोस्तों ये लार्जेस्ट कमर्शियल पोर्ट ऑपरेटर है और एनालिस्ट की जो एक्सपेक्टेशंस थी वो स्ट्रॉन्ग डेब्यूट की थी, बिकॉज कंपनी के पास सबसे अच्छी बात तो जो वैल्यूएशंस थे वो काफ़ी ज़्यादा रीजनेबल थे। ऐसा नहीं है कि बहुत हाई एंड पे वैल्यूएशन लेके आ गए, ऐसे वैल्यूएशंस लेके आ गए जो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें दिक्कत देखने को मिलेगी। नहीं, ऐसा कुछ नहीं था, प्रॉब्लम नहीं थी, ज़रूर थोड़ा बहुत नीचे और लेके आ सकते थे, बट जिन लेवल्स पर भी लेके आए उसको भी कोई ज़्यादा नहीं कह सकता है। दूसरी बात क्या है कि इनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है, जो एस्टेब्लिश्ड बाय पेरेंट कंपनी है, जो डेफिनेटली डायरेक्टर्स है, जो प्रमोटर्स है, वो आपको काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंसेबल देखने को मिलेंगे। सबसे ज़्यादा तो प्रमोटर ग्रुप, एक JSW अपने आप में काफ़ी नामचीन ग्रुप है और काफ़ी ज़्यादा देखिए बढ़िया कंपनीज JSW के अंडर आती है और JSW infrastructure भी उनमें से एक कंपनी है।
तो ये तीसरी इंपॉर्टेंट बात यही है कि जो इनकी पोजीशनिंग है वो भी दोस्तों बेनिफिट करती है इनको लगातार ग्रोथ इंडियन इकोनॉमी में जैसे जैसे ग्रोथ देखने को मिलेगी, इस कंपनी को भी वही ग्रोथ डेफिनेटली देखने को मिलेगी। एनालिस्ट ये भी मानते हैं कि क्योंकि कंपनी का जो लॉन्ग टर्म बेट है ये इस कंपनी के साथ, क्योंकि देखिए ये भी इनका बिजनेस मॉडल समझना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मेजरली दोस्तों कंपनी को ऑर्डर्स कंपनी से ही मिलते हैं, यानी जो JSW के अलग अलग ग्रुप कंपनीज है वो ही JSW infrastructure की पोर्ट्स में अपने शिपमेंट्स डालते हैं। तो ये भी है कि अब कंपनी का बिजनेस मॉडल भी इस तरीके का है। बाकी एनालिस्ट तो ये भी मानते हैं कि अगर इसमें लॉन्ग टर्म बेट आप लगाते हैं तो स्ट्रॉन्ग परसेंटेज है कि इसके जो ग्रोइंग बिजनेस मॉडल और ग्रोथ है इससे अच्छे रिटर्न्स बनने की भी उम्मीद लगती है। इसलिए देखिए पैसा जो है वो निकल कर आया था। देखिए क्यू आई बीज अगर पचास हज़ार करोड़ के आसपास किसी इशू के अंदर लगा रहे हो तो डेफिनेटली आपको समझना पड़ेगा कि उस इशू के अंदर कुछ तो बात है, और एग्जैक्टली वो आपको देखने को आज मिल गया जब लिस्टिंग हो जाती है। देखिए जो उनका फाइनेंशियल रिकॉर्ड है वो अपने आप में इतना स्ट्रॉन्ग है कि कंपनी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस इन्होंने रेवेन्यू में दिया है, इबिटा पे दिया है और प्रॉफिट सी ए जी आर पे दिया है। जो इनकी कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट है वो ऑलमोस्ट 41% है, और ये 41% है जो कंपनी की ऑलमोस्ट इबिटा है, सॉरी रेवेन्यू है, फिर इबिटा कंपनी के 42% ग्रोथ पे दिखा रहा है, और जो प्रॉफिट का सी ए जी आर है वो ऑलमोस्ट 62% का रहा है। वो कब कब है, एफ वाई ट्वेंटी वन से ट्वेंटी थर्ड के पीरियड के अंदर। तो आप खुद समझ सकते हैं कि देखिए ग्रोथ जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ग्रोथ जो है वो कंपनी की विजिबल है, ग्रोथ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लगातार ग्रोथ कर रही है। कंपनी की जो मार्केट कैप है वो ऑलमोस्ट चौबीस हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ के आसपास स्टैंड करती है, आज और बढ़ चुकी होगी, लेकिन जिस वैल्यूएशन पे लेके आए थे ये ऑलमोस्ट 28.9 का प्राइस टू अर्निंग पे दोस्तों कंपनी अपना IPO लेकर आती है। बाकी जिसका लिस्टेड पीयर है अडानी पोर्ट, अगर आप उसका मुझसे रेशियो पूछेंगे पी रेशियो तो वो 33.8 का है, और इसका कितने पर आया है 28.9 का। तो जगह ऑलरेडी थी पैसा बनाने की, इसलिए इसमें पैसा भी निकल कर आ गया। अब आप आज खुद ही देख सकते हैं कि देखिए इसके अंदर अपर सर्किट लग गया, मतलब डिमांड कितनी ज़्यादा हायर थी, इसको इसी चीज़ से हम कंपेयर कर सकते हैं, राइट। क्योंकि डिमांड होनी चाहिए, पैसा आना चाहिए। देखिए साठ हज़ार करोड़ रुपया का क्यू आई बी का था, अब ऐसा तो है नहीं कि हर एक क्यू आई बी को अलॉटमेंट लगा है, लेकिन उसके बाद क्यू आई बीज का पैसा लगाना ये साफ साफ एक क्लियर इंडिकेशन है कि डेफिनेटली कंपनी के अंदर दमखम तो है, राइट। और आई थिंक एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि देखिए इस सेक्टर के अंदर डेफिनेटली सबको विश्वास है कि हाँ ये सेक्टर के अंदर कोई खराबी नहीं है। जैसे जैसे देखिए कोई इकोनॉमी बढ़ेगी वैसे वैसे उतना ही दोस्तों लॉजिस्टिक्स की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है, और लॉजिस्टिक्स की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है तो डेफिनेटली ऐसी कंपनीज के अंदर तो पैसा आएगा जो काम करती है। इसलिए देखिए अडानी पोर्ट्स की भी अगर आप मुझसे बात पूछेंगे तो definitely over the years investors का पैसा काफ़ी बढ़िया बना है, और अडानी ग्रुप में ये भी मैं सही कह सकता हूँ कि अगर कोई सबसे बढ़िया कंपनी मानी जाती है तो वो अडानी पोर्ट्स ही मानी जाती है पूरे अडानी ग्रुप की। तो क्यों? Because वो उस सेक्टर से बिलोंग करती है, वो because उस सेक्टर के अंदर पोटेंशियल इतना है कि सब मानते हैं कि हाँ ग्रोथ स्टोरी जब भी इंडिया की जिस तरीके से देखिए अनवील हो रही है, सबसे बड़ा बेनिफिशरी तो नहीं but definitely one of the beneficiaries हम कह सकते हैं वो पोर्ट सेक्टर रहता है, वो लॉजिस्टिक्स सर्विसेज वाले एरिया रहता है, जिसमें जे एस डब्ल्यू ऐसे कंपनीज अनडाउटेडली काफ़ी ज़्यादा कमाल कर सकती है। अब देखिए आज तो अपर सर्किट लग गया है, यानी इसका मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा चांसेस है कल भी आपको ये ऊपर ही खुलता हुआ नजर आएगा। अब देखना ये कि यहाँ से कितना ऊपर आ सकता है। वन फिफ्टी सेवन रुपीज़ तो डेफिनेटली टच कर लिया है, राइट। मुझे लगता है कि कल एक सौ पैंसठ रुपये के आसपास जाने की पॉसिबिलिटी काफ़ी हायर है। कल भी अगर अपर सर्किट लग जाता है तो इसका मतलब एक क्लियर इंडिकेशन है कि डेफिनेटली इसके अंदर तेज़ी थोड़े दिन चल सकती है। क्या लेना चाहिए इन लेवल्स पर? देखिए अब अगर आप मुझसे वैल्यूएशन से पूछेंगे तो इसका प्राइस टर्निंग थोड़ा सा महंगा हो गया है, राइट, सिक्सटी टू के आसपास का हो चुका है, जो अपने आप में थोड़ा सा हायर डेफिनेटली हो चुका है। लेकिन ये बात ज़रूर है, अगर आप मुझसे पूछेंगे तो कि लॉन्ग टर्म के लिए कहानी अच्छी है, बट हो सकता है कि अगर आपको थोड़ा बहुत मौका मिले गिरावट में तो फिर वहाँ पर खरीदारी करना बेस्ट रहेगा। अगेन ये मेरा पर्सनल व्यू है, कोई रिकमेंडेशन नहीं है बाय सेल की, साफ बात बता रहा हूँ। बट ये है कि आप इस कंपनी के अंदर बढ़िया दमखम लगता है, ग्रोथ स्टोरी बढ़िया लगती है, और लगता ये भी है कि हाँ यहाँ से ये कंपनी बढ़िया अपने आप को बढ़ाएगी, तो वहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो ये है कि अगर आपका व्यू सिर्फ लॉन्ग टर्म का है तो बिल्कुल यहाँ पर पैसा लगाना कोई गलत बात नहीं है। बट अगर आपका व्यू शॉर्ट टर्म का है तो हो सकता है कि आप वेट कर रहे हैं पैसा, मतलब अगर आप करंट लेवल्स पर भी ले लेते हैं आज तो हो सकता है कि आपका पैसा अच्छा खासा बना हुआ है और बेचा नहीं है, तो यहाँ पर कल भी पैसा बनने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। लेकिन अब चाहे तो आप वेट कर सकते हैं थोड़ा बहुत, आ, ये अगर आपको मिले वापस से करीबन एक सौ पचास रुपये के आसपास तो ले लीजिए। यही देखना है कि कितना ऊपर टिक पाता है। अगर टिक गया आराम से तो फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर टिक नहीं पाया तो फिर I think मौका बन जाएगा। अब देखते हैं कल का दिन किस तरह जाता है। मैं मानना ये कि हाँ एक दो दिन तो स्टॉक बढ़िया करेगा, उसके बाद I think एक क्लियर हमको व्यू पता चलेगा कि हाँ स्टॉक किस तरफ जाने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी दिखा रहा है। इस वीडियो में इतना ही था। आप लोगों के टारगेट से मुझे तो लगता है कि कल भी एक अपर सर्किट आ सकता है। आप भी आपका व्यू बताइए कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.